Audio Jungle. Audio Jungle.
Bharat और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेला जा रहा आखिरी टेस्ट मैच, जो कि डिसाइडर टेस्ट मैच है, वहां का दूसरा दिन बेहद शानदार रहा। दरअसल भारतीय टीम जहां पहले दिन 223 रनों पर ऑल आउट हो गई थी और लोग बात कर रहे थे कि क्या यहां पर दक्षिण अफ्रीका को भारत ने क्या मौका तो नहीं दे दिया है, लेकिन दक्षिण अफ्रीका को समेटने में भारतीय तेज गेंदबाजों ने कोई कमी कसर नहीं छोड़ी। दरअसल आपको बता दें कि भारत के 223 के जवाब में दक्षिण अफ्रीका की पूरी टीम पहली पारी में 210 रनों पर ढेर हो गई और भारत को 13 रनों की महत्वपूर्ण बढ़त मिल गई। शुरुआत हुई पहले दिन के अंतिम अगर मुकाम पर देखा जाए तो डीन एल्गर से, जो सबसे बड़ी दीवार कहे जाते हैं दक्षिण अफ्रीका के खेमे में, 16 गेंदों में 3 रन बनाकर बुमराह का वो शिकार बने। और उसके बाद जब आज के दिन की खेल की शुरुआत हुई तो एडन मार्करम को जसप्रीत बुमराह ने 22 गेंदों में 8 रन बनाकर चलता किया, सीधा बोल्ड मारा बुमराह ने उन्हें। इसके बाद केशव महाराज थोड़ा सा हिम्मती बनने की कोशिश कर रहे थे, 45 गेंदों में 25 रनों पर उन्हें उमेश यादव, जिन्हें कि काम चलाऊ तेज गेंदबाज कहा जाता है, लेकिन एक बात आपको बता दें, उमेश यादव जैसा गेंदबाज ना वाकई में सदियों में एक पैदा होता है। जब जब मौका मिला है इस गेंदबाज ने दिखाया है कि इसके पास क्या है। इसने यहां पर निकाली महत्वपूर्ण विकेट केशव महाराज की। कीगन पीटरसन को बुमराह ने आउट किया, 166 गेंदों में 72 रन बनाकर कीगन पीटरसन आउट हुए। रान सी वांडर डूसेन, जो कि ज्यादा चपर चपर कर रहे थे दूसरे टेस्ट मैच में, 54 गेंदों में 21 रन बनाकर उमेश यादव का शिकार बने। कप्तान कोहली ने उनका अच्छा कैच पकड़ा। टेम्बा बवुमा छोटू लेकिन खोटू, 52 गेंदों में 28 रन बनाकर ये चलते बने। मोहम्मद शमी ने उनका विकेट निकाला और विराट का इसी के साथ टेस्ट क्रिकेट में 100वां कैच भी पूरा हुआ। जबरदस्त कैच उन्होंने पकड़ा। Kyle Verreynne Quinton de Kock के बाद जो कि रिप्लेसमेंट के तौर पर आए थे, 0 पर आज आउट हुए। मार्को जैनसन को यहां पर बुमराह ने चलता किया। जो राइवलरी चल रही थी इस सीरीज में, मार्को जैनसन को उन्होंने बताया कि बाप कौन है। वहीं कगिसो रबाडा 25 गेंदों में 15 रन बनाकर शार्दुल ठाकुर का शिकार बने। बुमराह ने उनका अच्छा कैच लपका, बड़ा शॉट खेल रहे थे और एक अच्छी गेंदबाजी के तहत, प्लानिंग के तहत उन्हें आउट किया। लुंगी एंगिडी अंत में बुमराह का शिकार बने। कुल मिलाकर भारत की गेंदबाजी की बात की जाए तो Jasprit Bumrah all time favourite, 23.3 over 8 maiden 42 run 5 विकेटें। उमेश यादव 16 ओवर 3 मेडन 64 रन 2 विकेटें। मोहम्मद शमी 16 ओवर 4 मेडन 39 रन 2 विकेटें। शार्दुल ठाकुर 12 ओवर 2 मेडन 37 run 1 wicket. Ravichandran Ashwin 9 over 3 maiden 15 run, कोई सफलता नहीं, लेकिन रविचंद्रन अश्विन कुछ कर भी नहीं सकते थे क्योंकि यहां पर पिच जिस हिसाब की थी उस लिहाज से अगर देखा जाए तो यहां पर रविचंद्रन अश्विन को विकेट नहीं मिलना बनता भी था। हो सकता है दूसरी पारी में वो ले भी लें।
लेकिन न्यूलैंड्स के मैदान पर जब भारत दूसरी पारी में बल्लेबाजी करने उतरा तो लगा कि भारत एक बार फिर फंसा, क्योंकि दिन का खेल खत्म होने तक भारत ने 17 ओवर में 57 रन बना लिए हैं। 2 विकेटें भारत ने गंवाई और दोनों महत्वपूर्ण विकेटें। सबसे बड़ी विकेट केएल राहुल के रूप में 22 गेंदों में 10 रन बनाकर मार्को यानसेन का शिकार बने केएल राहुल। एडन मार्करम ने उनका अच्छा कैच लपका। मयंक अग्रवाल एक बार फिर पहले टेस्ट में जरूर अच्छे लगे थे, लेकिन वो थोड़ी सी अपनी जो बैट स्विंग है उसको लेकर परेशान हो रहे हैं। 15 गेंदों में 7 रन उन्होंने बनाए। पुजारा 31 गेंदों में 9 रन बनाकर नाबाद 2 चौके उन्होंने जड़े। विराट कोहली, कप्तान कोहली पिछले पारी में शतक से चूके थे, 39 गेंदों में 14 रन बनाकर नाबाद है। बढ़त बढ़कर हो गई है यहां पर 70 रनों की। अगर भारत यहां से 150 रन और बना देता है तो लगभग क्लोज टू जीत भारत हो सकता है। एक बात तो तय है कि इस टेस्ट मैच में जिस हिसाब का समय बचा है, पूरे तरीके से यहां पर भारतीय टीम मुकाबले को जीत सकती है और दक्षिण अफ्रीका में जीत का परचम जो कि सपना रहा है लोगों का, उसको लहरा सकती है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि कगिसो रबाडा की पहली पारी में 4 विकेट के जवाब में बुमराह ने 5 विकेट चटक कर यहां पर खेल खत्म किया दक्षिण अफ्रीका का। मोहम्मद शमी, उमेश यादव, शार्दुल ने सबने साथ निभाया और बताया क्यों ये टीम इंडिया एक नई टीम इंडिया है, क्यों ये टीम इंडिया नए तेज गेंदबाजों पर भरोसा करती है और ये तेज गेंदबाज क्या कर सकते हैं, ये भी इन लोगों ने बता दिया। बड़ी बात यह है कि अब यहां से टीम इंडिया क्या सोच रही होगी। भारत का वैसे तो लक्ष्य होना चाहिए कि कम से कम 250 रन बोर्ड पर लगाए जाएं, ताकि अगर बढ़त बने भी तो 267, अगर भारत 250 लगा देता है तो 268 रनों का लक्ष्य बनेगा, जो कि आसान नहीं होने वाला, यकीन मानिए दोस्तों, क्योंकि दूसरे टेस्ट में भले ही दक्षिण अफ्रीका चेस कर गया हो, लेकिन एक सेफ स्कोर को अगर देखा जाए तो कम से कम भारत को 300 रन चाहिए भैया बोर्ड पे, और तेज तर्रार 300 रन चाहिए। तो अभी तो 2 ही दिन का खेल खत्म हुआ है, 3 दिन पूरे बाकी हैं, तो यहां पर चौथे दिन तक का खेल ऐसा दिख रहा है, जिस हिसाब से पिच की कंडीशन दिख रही है, जिस हिसाब से सिचुएशन दिख रही है, ये खेल 4 दिन तक ही जाना है। जो लोग ये डिबेट करते हैं उनके लिए बिल्कुल आइडियल सिचुएशन है, लेकिन एक बात तो तय है कि यहां से भारत का कल पहला सेशन डिसाइड कर देगा कि भारत कहां जाना चाहता है, भारत क्या इस मुकाबले को जीतना चाहता है। अगर एक बार फिर बैटिंग कोलैप्स, जो कि हम देख रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया में देखा, इंग्लैंड में देखा हमने, गेंदबाज आपको मैच जिता रहे हैं, लेकिन आप ये बताइए कि आपकी बल्लेबाजी क्या उतनी मजबूत है कि आप यहां से मुकाबले को निकाल सकते हैं या नहीं। ये डिपेंड करता है आप लोगों के ऊपर। अपनी ओपिनियन जरूर शेयर कीजिएगा। मुकाबला बहुत शानदार चल रहा है। कल फिर मिलेंगे ANP times पे ही, सारी अपडेट्स आप तक पहुंचती रहेंगी। ANP times की रिपोर्ट।